महाराष्ट्र के लोकप्रिय मुख्यमंत्री मेरे सहयोगी देवेंद्र जी, धातु रत्न पुरस्कार देके आपने जिनका गौरव किया है, ऐसे आदरणीय अनिल अग्रवाल जी, मेरे सहयोगी सांसद सावंत जी, हमारे ज्येष्ठ नेता जयवंती बेन जी और उपस्थित सभी भाई और बहनों, सबसे पहले मैं आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा कि आपने अनिल अग्रवाल जी को धातु रत्न पुरस्कार देकर उनका गौरव किया है। वैसे उन्होंने अपने जीवन में काफ़ी सफलता मिलाई है। ये पुरस्कार देकर आपने आपके हम सब ने अपने कर्तव्यों का पालन किया है। बहुत ही सामान्य परिवार में जन्म लेने के बाद अपने कार्य और कर्तृत्व से आदमी कितने ऊपर जा सकता है, इसका उदाहरण उन्होंने अपने जीवन में पेश किया है। मैं जब लंदन में गया था तब उनको पहली बार मिलने का मौका मुझे मिला। आज हमारा देश स्वाभाविक रूप से प्रगति और विकास की ओर जाना चाहिए, ऐसा हम सबको लगता है। हमारे सरकार की और प्रधानमंत्री की यही सोच है कि हम लोग ऐसी अर्थव्यवस्था निर्माण करें जो रोजगार की निर्मित करे और हमारे देश को गरीबी, भूखमरी और बेरोजगारी से मुक्त करे। और गरीबी, भूखमरी और बेरोजगारी अगर दूर करनी है तो हमारे देश में इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए और इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री में अगर होगी तो रोजगार की निर्मित होगी। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद आज तक हमारे देश में बहुत से इकोनॉमिक थॉट और थिंकिंग पर हमारा देश चला है। कुछ लोगों ने समाजवाद का जिक्र किया, कुछ लोगों ने साम्यवाद का किया और कुछ लोगों ने पूंजीवाद की बात कही। पर रशिया में साम्यवाद सफल नहीं हो पाया और चाइना ने अपनी विचारधारा को छोड़ दिया। जो पूंजीवादी थे वो भी एक प्रकार से विफल हुए हैं। और स्वाभाविक रूप से पूरी दुनिया अब दुनिया के विकास के लिए कौन से आर्थिक चिंतन का आधार होगा इसके लिए सोच रही है। हम लोग निश्चित रूप से ये चाहते हैं कि ज्ञान, विज्ञान और तंत्र विज्ञान इक्कीसवीं सदी की सबसे बड़ी ताकत है।
और conversion of knowledge into wealth, ये हमारी विजन है। और इसलिए सबसे महत्वपूर्ण ये है कि हमारे देश की आबादी इतनी बड़ी है कि हमारा देश रोजगार देने वाली इकोनॉमी को कैसे विकसित करे। और इसलिए मैं कभी-कभी निश्चित रूप से इस बात का दर्द आप सबके मन में है कि हम कठिन समय से गुजर रहे हैं। एक समय हमारा जीडीपी 4.25% था, जो आज 7.5% तक पहुंचा है। एग्रीकल्चर ग्रोथ रेट बहुत ही कम है और महाराष्ट्र में तो निगेटिव है। हमारे देश में पर कैपिटा इनकम भी जितना चाहिए उतना बढ़ नहीं पाया और इसलिए स्वाभाविक रूप से हमारे इंपोर्ट भी बढ़े हैं। 8 लाख करोड़ का हमारा पेट्रोल, डीजल और गैस का इंपोर्ट है। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का इम्बैलेंस 350 बिलियन डॉलर है। आशिया में सबसे ज़्यादा कोयला होने के बाद भी हम 20 बिलियन डॉलर का कोल इंपोर्ट कर रहे हैं। और आज हमारे देश में कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में हमारे इंजीनियर पूरे दुनिया में बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, फिर भी 60 बिलियन डॉलर का कंप्यूटर हार्डवेयर हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक हार्डवेयर इंपोर्ट कर रहे हैं। और इसलिए देश के सामने बहुत बड़ा चैलेंज है। पर हमारी प्रधानमंत्री और हमारी सरकार इस अर्थव्यवस्था को अच्छी स्थिति में ले जाना चाहती है और इसीलिए इंडस्ट्री निर्माण हो, कृषि विकास का दर निर-, बढ़े और बेरोजगारों को बड़े प्रमाण पर रोजगार कैसे मिले, ये हमारी चिंता है। और ये जो हमारा इंपोर्ट है ये कम होना चाहिए। मैं अभी अनिल जी को पूछ रहा था कि वो पेट्रोलियम और गैस में भी काम करते हैं। हमारा एक सपना है कि 8 लाख करोड़ का हमारा इंपोर्ट जो है वो पेट्रोलियम और गैस का है, जिसके कारण एक डॉलर की कीमत 62 रुपए तक चली गई है। एक समय एक डॉलर की कीमत 1 रुपए थी, पर हमारे इंपोर्ट ने हमारे देश की हालत को पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स ने बहुत ख़राब स्थिति में लाया है और वो भी इनकी पेट्रोलियम कंपनी है। हम ये सपना देख रहे हैं कि हमारा देश पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स में स्वयंपूर्ण हो। मैं अभी ईरान में गया था, वहाँ चाबहार में एक पोर्ट बनाने के लिए अटल बिहारी वाजपेयी जी के सरकार ने करार किया था, हम वहाँ पोर्ट बना रहे हैं। और उसी सरकार ने 2013 में हमारी भारत सरकार को एक डॉलर से भी कम प्राइस पर 82 सेंट्स पर गैस ऑफर किया था। आज हमारे देश में 30 यूरिया की फैक्ट्रीज है, 3 नाप्ता पर चलती है और 27 फैक्ट्री नेचुरल गैस पर चलती है। और हमारे देश में 80,000 करोड़ की हम सब्सिडी यूरिया के लिए देते हैं। मेरे मन में विचार आया कि यही फैक्ट्री अगर हमारी वहाँ खुल जाती तो देश की 80,000 करोड़ रुपए सब्सिडी तो बच जाती, ऊपर से यूरिया की कीमत 50% से कम हो जाती।
पर सही समय पर सही निर्णय न होने के कारण देश को उसकी कीमत चुकानी पड़ रही है। बहुत सी ऐसी बातें हैं कि जिसमें देश की प्रगति और विकास होने के लिए जो बड़े-बड़े उद्योगपति है वो कितना कैपिटल इन्वेस्टमेंट करते हैं, इसके ऊपर देश का भविष्य भी निर्भर है। जो टैक्स पेयर है वो टैक्स भी देते हैं। बत्तीस हजार करोड़ का टैक्स आप देते हैं, जिससे हम जन कल्याणकारी योजना भी चलाते हैं। अस्सी हजार लोगों को आपने एम्प्लॉयमेंट भी दिया है और इसलिए जो सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट देगा वो हमारे लिए भगवान जैसा है। और मैं निश्चित रूप से ये मानता हूँ कि बेरोजगारों को रोजगार देना और रोजगार की क्षमता देश में बढ़ाना, यही हमारी सबसे बड़ी प्रायोरिटी है। मैं बार-बार सोचता हूँ कि मेरे डिपार्टमेंट में पाँच साल में मैं कम से कम पचास लाख युवाओं को रोजगार निर्माण करूँ और निश्चित रूप से ये कठिन काम है पर असंभव नहीं है। और इसलिए आप में से अनेक लोग ऐसे हैं जो इंडस्ट्री में हैं, टैक्स के प्रॉब्लम है, इंपोर्ट के प्रॉब्लम से इंटरनेशनल प्राइस के साथ कभी हमको मैच करने में कठिनाई भी आती है, कभी फ़ायदा भी होता है, कभी-कभी इंटरनेशनल प्राइस बढ़ जाती है तो उसका उपयोग भी होता है। पर आज की स्थिति में स्वाभाविक रूप से मेटल इंडस्ट्री में भी बहुत सी दिक्कतें हैं, मैं जानता हूँ। हमारे यहाँ पावर इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा दिक्कतें हैं, काफ़ी बड़े प्रमाण पर पावर इंडस्ट्री बंद होने की कगार पर खड़ी है। रोड सेक्टर में भी वही दिक्कतें थी, पर मैं आज विश्वास के साथ कहना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ तीन लाख अस्सी हज़ार करोड़ के काम बंद थे, पर अब लगभग 95% लोड अब दौड़ने लगे हैं। अब उसकी अड़चनों को लगभग हमारी सरकार ने सुलझाया है और एक लाख करोड़ रुपए के नए रोड के काम भी हमने अलॉट कर दिए हैं। शिपिंग में भी हम पोर्ट्स बना रहे हैं, क्योंकि लॉजिस्टिक के बिना देश आगे नहीं जा सकता। हमारे देश में ये दुर्भाग्य का विषय है कि हमने इनलैंड waterways और कोस्टल शिपिंग के लिए ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। चाइना का 47% कोस्टल ट्रैफिक जो गुड्स एंड पैसेंजर ट्रैफिक जो है वो पानी पर है। 43-44% जापान और कोरिया का है और यूरोपियन देशों में 40% से ज़्यादा है और हमारे देश में केवल 3.3% है। और इसीलिए आपको पता होगा कि अगर पानी पे जाएंगे तो 30 पैसा खर्चा अगर आता है तो रेलवे से एक रुपया और रोड से जाने में डेढ़ लाख, डेढ़ रुपये का खर्चा है। One fifth of the price of the road हम पानी पर निश्चित रूप से आपके एक्सपोर्ट और इंपोर्ट को इकोनॉमिकली वायबल कर सकते हैं। और मुझे खुशी है कि देवेंद्र जी ने, महाराष्ट्र की सरकार ने हमने मिलकर पोर्ट के बहुत अच्छे डेवलपमेंट का कार्यक्रम हाथ में लिया है। अभी 20 मीटर ड्राफ्ट का डहाणू में हम बड़ा पोर्ट बना रहे हैं, जेएनपीटी की कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं और भी नए-नए पोर्ट कैसे विकसित हो इसके लिए लगातार कोशिश कर रहे हैं। 101 नदियों को हमने इनलैंड waterways में कन्वर्ट करने के कार्यक्रम की शुरुआत की है और मेरा विश्वास है कि अगर लॉजिस्टिक्स सस्ता होगा तो निश्चित रूप से हमारा एक्सपोर्ट बढ़ेगा और इंडस्ट्री के लिए भी उसका फायदा होगा। और स्वाभाविक रूप से महाराष्ट्र भी एक ऐसा स्टेट है कि जो बहुत प्रगतिशील है, समृद्ध है और संपन्न है। हमारे गढ़चिरौली जिले में आयरन हो रहे हैं, पर जहाँ मिनरल्स है वहाँ फॉरेस्ट भी उतना ही है। हमको ethics, economy, ecology and environment तीनों भी तीनों का महत्व हम जानते हैं, पर इकोलॉजी एंड इन्वायरमेंट और उसके साथ डेवलपमेंट, इसका दोनों का भी समन्वय हमको साधना होगा। और इसलिए स्वाभाविक रूप से हमारी सरकार ये कोशिश कर रही है कि हम लोग इकोलॉजी को भी मेंटेन करें और विकास की प्रक्रिया को भी गतिशील करें। और इसलिए ऐसे स्थिति में हमारे प्रधानमंत्री बार बार कहते हैं digital India, e governance, entrepreneurship, technology, innovation, good governance, और यही बातें जो है वो देश के लिए आगे विकास के लिए बहुत आवश्यक है। अनिल अग्रवाल जी का उदाहरण बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा काम वो कर रहे हैं और निश्चित रूप में हमारे देश के प्रगति और विकास में उनका बहुत बड़ा योगदान है। और इसलिए आज आपने उनको धातु रत्न पुरस्कार से गौरवान्वित किया है। मैं उनको बहुत बहुत बधाई देता हूं, उनका अभिनंदन करता हूं। और निश्चित रूप से India में जो भी इन्वेस्टमेंट आएगी उसमें जितना सिंप्लीफाई प्रोसीजर होगा, जितना ज़्यादा हम सहयोग कर सके, आज स्वाभाविक रूप से बैंक इंटरेस्ट भी कम हो और टैक्सेशन भी कम हो, यही सही सभी लोग चाहते हैं। पर हमारी सरकार की भी दिक्कत यही है कि सरकार में भी हम लोग अभी रेवेन्यू के कारण महाराष्ट्र की सरकार हो, दिल्ली की सरकार हो, वो भी समस्या हमारे सामने गंभीर है। फिर भी इंडस्ट्री को इनकरेज करने के लिए और एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल को बढ़ाने के लिए जो भी नीतियां हैं, आपसे ज़रूर जो भी सुझाव होंगे उसके ओर हम ज़रूर विचार करेंगे। आपने जो बातें कही है उसका ज़रूर मैं संबंधित मंत्रियों से भी उनके कानों पर डालूंगा। और फिर से एक बार मुझे लगता है कि पिछले साल में जो बुरे दिन और बुरे थे, अब उतने अच्छे भी नहीं आए, पर थोड़े अच्छे दिन आने की शुरुआत हुई है। आगे और अच्छे दिन आएंगे। और इसलिए एक अच्छी बात है कि there are some people who convert problems into opportunities and there are some people who convert opportunities into the problems. तो मुझे लगता है आज की समस्याओं का रूपांतर भविष्य के अवसरों में आप जरूर करिए। God bless you, best luck for all of you. Thank you very much.